Welcome to direction study point. दोस्तों, आज हम आपको भारत के महत्वपूर्ण पदों पर जो व्यक्ति हैं उनके बारे में जानकारी देने वाले हैं। दोस्तों, इससे पहले हमने भारत के सभी राज्यों के वर्तमान मुख्यमंत्री और राज्यपाल वाली वीडियो अपलोड कर दी है। अगर आपने उसे नहीं देखा है तो उसे पहले ज़रूर देख लें, आपको आई बटन पर वो वीडियो मिल जाएगी। तो दोस्तों, आज हम शुरू करते हैं ये वीडियो। ये भी वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। आइए शुरू करते हैं। भारत के वर्तमान राष्ट्रपति कौन है? तो दोस्तों, भारत के वर्तमान राष्ट्रपति हैं रामनाथ कोविंद। अब इनका क्रम आपको याद रखना है। तो भारत के जो वर्तमान राष्ट्रपति हैं रामनाथ कोविंद, यह भारत के चौदहवें नंबर के राष्ट्रपति हैं। इससे पहले रामनाथ कोविंद बिहार के राज्यपाल थे। और जो राष्ट्रपति होता है वो तीनों सेनाओं का सर्वोच्च प्रधान होता है, यानी कि जल, थल, वायुसेना तीनों सेनाओं का प्रधान राष्ट्रपति होता है। तो वर्तमान राष्ट्रपति हैं रामनाथ कोविंद, जो कि चौदहवें नंबर के हैं और ये 25 जुलाई 2017 से भारत के राष्ट्रपति बने हुए हैं। दूसरा हमारा नाम है भारत के वर्तमान उपराष्ट्रपति कौन है? तो जो भारत के वर्तमान उपराष्ट्रपति हैं वो हैं एम वेंकैया नायडू। और दो जो दोस्तों, जो भारत का उपराष्ट्रपति होता है वह राज्यसभा का पदेन सभापति भी होता है। तो आपको याद रखना है कि भारत का उपराज्य राज्यसभा का सभापति कौन है, तो वो भी हैं वेंकैया नायडू। और उपराष्ट्रपति को उपराष्ट्रपति के पद का वेतन नहीं मिलता है, उसे सिर्फ राज्यसभा के सभापति पद का ही वेतन मिलता है। अगला हमारा नाम है भारत के प्रधानमंत्री कौन है? तो भारत के वर्तमान प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी। दोस्तों, नरेंद्र मोदी के यदि संसदीय क्षेत्र की बात की जाए तो नरेंद्र मोदी का संसदीय क्षेत्र है वाराणसी और नरेंद्र मोदी भारत के पंद्रहवें नंबर के प्रधानमंत्री हैं। भारत के वर्तमान Chief justice कौन है? तो दोस्तों, अभी हाल ही में भारत के नए Chief justice यानी कि मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति हुई है सुप्रीम कोर्ट के। तो सुप्रीम कोर्ट के वर्तमान जो मुख्य न्यायाधीश हैं वो हैं शरद अरविंद बोबडे, जो कि 18 नवंबर से इनका कार्यकाल शुरू हुआ है, यानी कि हाल ही में ये नियुक्त किए गए हैं। अब दोस्तों, शरद अरविंद बोबडे सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं, तो इनका भी क्रम आपको पता होना चाहिए। तो जो शरद अरविंद बोबडे हैं ये भारत के सैंतालीसवें नंबर के मुख्य न्यायाधीश हैं। इनसे पहले जस्टिस रंजन गोगोई थे जो कि छियालीसवें नंबर के थे, और इनसे पहले दीपक मिश्रा थे जो कि पैंतालीसवें नंबर के Chief justice थे। और यदि बात की जाए कि भारत के पहले मुख्य न्यायाधीश कौन थे सुप्रीम कोर्ट के, तो वो थे हीरा लाल जे कानिया। वो भारत के पहले मुख्य न्यायाधीश थे सुप्रीम कोर्ट के। और भारत का सुप्रीम कोर्ट कहाँ पर स्थित है? तो भारत का सुप्रीम कोर्ट दिल्ली में स्थित है। अगला नाम हमारा है लोकसभा के स्पीकर कौन है? दोस्तों, लोकसभा के वर्तमान जो स्पीकर हैं वो हैं ओम बिरला। ओम बिरला लोकसभा के वर्तमान स्पीकर हैं, जो कि कोटा से सांसद भी हैं, तो इनका भी नाम इम्पोर्टेंट है। ये 19 जून 2019 से लोकसभा के स्पीकर बने थे। और यदि पहले स्पीकर की बात की जाए तो लोकसभा के पहले स्पीकर थे सुकुमार सेन।
अगला हमारा प्रश्न है, वर्तमान Chief election commissnor यानी कि मुख्य चुनाव आयुक्त वर्तमान में कौन है? तो वर्तमान में मुख्य चुनाव आयुक्त हैं सुनील अरोड़ा। जी हाँ, सुनील अरोड़ा, जो कि 2 दिसंबर 2018 से अपने पद पर बने हुए हैं। दोस्तों, Chief election commissnor के साथ दो और चुनाव आयुक्त होते हैं भारत में, तो दो और चुनाव आयुक्त के नाम हैं, एक हैं सुधीर सुशील लवासा और एक हैं तो एक हैं सुशील चंद्रा और दूसरे हैं अशोक लवासा। तो दोस्तों, चुनाव आयुक्त का भी नाम आपको याद रखना है। और यदि बात की जाए सुनील अरोड़ा की, तो ये तेईसवें नंबर के मुख्य चुनाव आयुक्त हैं सुनील अरोड़ा। अगला हमारा नाम है controller and auditor general of India यानी कि नियंत्रक और महालेखा परीक्षक। दोस्तों, वर्तमान में जो हमारे नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक हैं वो हैं राजीव महर्षि, जो कि 25 सितंबर 2017 से अपने पद पर बने हुए हैं और यह भारत के तेरहवें CAG यानी कि नियंत्रक महालेखा परीक्षक हैं। अगला नाम है चेयरमैन ऑफ यूपीएससी यानी कि यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के वर्तमान जो चेयरमैन है वो कौन है? तो इनका नाम है अरविंद सक्सेना, जो कि वर्तमान में यूपीएससी के चेयरमैन हैं। दोस्तों, यदि यूपीएससी की बात की जाए तो आर्टिकल 315 से लेकर 323 के बीच में यूपीएससी के बारे में जानकारी दी गई है। अगला हमारा नाम है Atorny general of India. जी हाँ, भारत का महान्यायवादी Atorny general of India वर्तमान में है के के वेणुगोपाल, जो कि 30 जून 2017 से अपने पद पर बने हुए हैं। Atorny general of India यानी कि महान्यायवादी। अब दोस्तों, हम भारत के कुछ महत्वपूर्ण मंत्रियों के भी नाम जान लेते हैं, क्योंकि परीक्षाओं में इनसे भी प्रश्न बनते हैं। तो जो प्रमुख मंत्री हैं हम उनके नाम जान लेते हैं। तो जो हमारा पहला मंत्रालय है वो है गृह मंत्रालय, और वर्तमान में भारत के जो गृह मंत्री हैं वो हैं अमित शाह। दोस्तों, यदि अमित शाह की बात की जाए तो इनका जो संसदीय क्षेत्र है वो गुजरात का गांधीनगर है। वहाँ से इन्होंने सर्वाधिक सीटों मतों से जीत हासिल की थी, जो कि एक रिकॉर्ड है। ये 30 मई 2019 से भारत के गृह मंत्री बने हुए हैं। दूसरा नाम है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस यानी कि वित्त मंत्री, और भारत में की वर्तमान जो वित्त मंत्री हैं वो हैं निर्मला सीतारमण। दोस्तों, निर्मला सीतारमण भारत की पहली पूर्णकालिक महिला वित्त मंत्री हैं। इससे पहले ये भारत की पहली पूर्णकालिक महिला रक्षा मंत्री भी बनी थी, तो इनका भी नाम इम्पोर्टेंट है। अगला हमारा नाम है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस यानी कि रक्षा मंत्री। भारत के वर्तमान रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह, और राजनाथ सिंह का संसदीय क्षेत्र क्या है? तो राजनाथ का संसदीय क्षेत्र है लखनऊ। अगला हमारा मंत्रालय है मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स यानी कि विदेश मंत्रालय। तो वर्तमान में भारत के विदेश मंत्री हैं सुब्रमण्यम जयशंकर। दोस्तों, ये पहले भारत के वित्त विदेश सचिव थे और इस बार इन्हें विदेश मंत्रालय का कार्यभार दिया गया है, जो कि 30 मई 2019 से इन्होंने शपथ ली है।
अगला हमारा मंत्रालय है मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर यानी कि कृषि मंत्रालय। और भारत के वर्तमान में जो किस कृषि मंत्री हैं वो है नरेंद्र तोमर सिंह। जी हाँ, नरेंद्र तोमर सिंह भारत के वर्तमान कृषि मंत्री हैं। अगला हमारा मंत्रालय है ministry of human resources and development, जिसे एचआरडी मिनिस्ट्री कहते हैं, मानव संसाधन और विकास मंत्री। तो भारत के वर्तमान मानव संसाधन और विकास मंत्री हैं रमेश पोखरियाल, रमेश पोखरियाल निशंक। दोस्तों केंद्र में शिक्षा मंत्रालय नहीं होता है, तो जो human resources and development ministry होती है यही शिक्षा शिक्षा का कार्य देखती है। अगला हमारा मंत्रालय है मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे यानी कि रेल रेल मंत्री। तो भारत के वर्तमान रेल मंत्री हैं पीयूष गोयल, जो कि 2017 से रेल मंत्री बने हुए हैं और इस बार भी इन्हें रेल मंत्री बनाया गया है। दोस्तों अगला हमारा मंत्रालय है ministry of law and justice यानी कि कानून और न्याय मंत्री। तो भारत के वर्तमान कानून और न्याय मंत्री हैं रविशंकर प्रसाद। और दोस्तों रविशंकर प्रसाद भारत के आईटी मिनिस्टर भी हैं, यानी कि सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री, तो आईटी मिनिस्टर भी रविशंकर प्रसाद हैं। और जो अगला हमारा प्रमुख मंत्रालय है ministry of information and broadcasting यानी कि सूचना और प्रसारण मंत्री। तो भारत के वर्तमान सूचना और प्रसारण मंत्री हैं प्रकाश जावड़ेकर। दोस्तों इसके साथ ही वन और पर्यावरण मंत्री भी प्रकाश जावड़ेकर हैं, तो ये भी इंपॉर्टेंट है, इनका नाम आपको याद रखना है। अब हम भारत के कुछ सचिव यानी कि जो सेक्रेटरी इंपॉर्टेंट हैं उनके नाम जान लेते हैं। तो जो भारत के वर्तमान में कैबिनेट सेक्रेटरी यानी कैबिनेट सचिव हैं वो हैं राजीव गाबा, जो कि 30 अगस्त 2019 से अपने पद पर बने हुए हैं। अगला पद है principal secretary of prime minister यानी कि प्रधानमंत्री के प्रधान सलाहकार कौन हैं? तो प्रधानमंत्री के वर्तमान प्रधान सलाहकार हैं प्रमोद कुमार मिश्रा। और दोस्तों आगे बढ़ते हैं, अगला हमारा है secretary of general secretary general of Lok Sabha यानी कि लोकसभा के महासचिव। तो लोकसभा के वर्तमान महासचिव हैं स्नेहलता श्रीवास्तव। दोस्तों स्नेहलता श्रीवास्तव लोकसभा की पहली महिला महासचिव हैं। और यदि बात की जाए कि राज्यसभा के वर्तमान महासचिव कौन है, सेक्रेटरी जनरल ऑफ राज्यसभा, तो देश दीपक वर्मा राज्यसभा के वर्तमान महासचिव हैं। भारत के वर्तमान नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर यानी कि राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है? तो भारत के वर्तमान राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजित डोभाल हैं, जो कि 30 मई 2024 से 2014 से अपने पद पर बने हुए हैं। अगला हमारा नाम है चेयरमैन ऑफ रेलवे बोर्ड यानी कि रेलवे बोर्ड बोर्ड के वर्तमान अध्यक्ष कौन हैं? तो ये हैं विनोद कुमार यादव, जो कि 31 दिसंबर 2018 से अपने पद पर कार्यरत हैं। अगला हमारा सचिव जो है वो है गृह सचिव यानी कि होम सेक्रेटरी, जो कि है अजय कुमार भल्ला, जो कि 22 अगस्त 2019 से अपने पद पर बने हुए हैं। अगला है फाइनेंस सेक्रेटरी यानी कि वित्त सचिव, तो भारत के वर्तमान वित्त सचिव हैं राजीव कुमार। यदि डिफेंस सेक्रेटरी की बात की जाए यानी कि रक्षा सचिव, तो भारत के वर्तमान रक्षा सचिव हैं अजय कुमार।
और अगला हमारा है फॉरेन Secretary यानी कि विदेश सचिव। तो भारत के वर्तमान में जो विदेश सचिव हैं वह है विजय केशव गोखले। तो दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट सचिव यानी Secretary थे। और यदि बात की जाए कि भारत के वर्तमान Solicitor general कौन है, ये इंपॉर्टेंट है। Solicitor general यानी कि महाधिवक्ता जो हैं वो हैं तुषार मेहता, Solicitor general. दोस्तों जो Solicitor general होता है वो सरकार के वकील के रूप में कार्य करता है। यदि कोई केस सरकार के ऊपर करता है तो सरकार का पक्ष रखने के लिए Solicitor general होता है। जैसे यदि किसी ने सरकार के ऊपर कोई आरोप लगाया तो सरकार का पक्ष रखने के लिए Solicitor general कोर्ट में सरकार की तरफ से दलील प्रस्तुत करता है। तो वर्तमान में जो Solicitor general हैं वो है तुषार मेहता। अगला जो नाम है प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइज़र यानी कि प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार जो भारत के हैं वो हैं के विजय राघवन, जो कि इंपॉर्टेंट है, के विजय राघवन। और चीफ इकोनॉमिक यानी कि मुख्य आर्थिक जो सलाहकार हैं वो हैं कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम। तो दोस्तों ये कुछ सचिव थे। हमने कुछ संवैधानिक पद भी देखे, कुछ राज्यसभा और लोकसभा के पद देखे और जो हमारे Secretary थे हमने इसकी जानकारी दी। दोस्तों इससे पहले हमने मुख्यमंत्री और राज्यपाल की वीडियो अपलोड कर दी है, तो आप उसे ज़रूर देख लीजिएगा, आपको आई बटन पर वो वीडियो मिल जाएगी। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको पसंद आए तो आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों वीडियो देखने के।